राधे राधे भैया सभी को। आज के दिन तो मार्केट से प्रॉफिट जरूर जनरेट किया होगा क्योंकि Nifty और बैंक Nifty गोली की तरह ऊपर की तरफ भाग रहे थे। क्या बोल रहे हो, आज भी पैसा नहीं बनाया? अरे यार आज क्यों पैसा नहीं बनाया? आज तो मार्केट के अंदर वन साइड का मूवमेंट था। क्यों, तुम Nifty में ट्रेड कर रहे थे, एक्सपायरी में ट्रेड कर रहे थे तो भी पैसा नहीं बना। अरे यार चलो तुम्हें एक्सपायरी में ट्रेड करना चाहिए नहीं करना चाहिए सबसे पहले ये सीख लो। कभी कोई दवाई खाई है? जब तुम दवाई खरीदने जाते हो मेडिकल से सबसे पहले क्या देखते हो? उसकी एक्सपायरी डेट। अगर वह एक्सपायर हो गई होगी तो आप उस मेडिसिन को ना तो खरीदोगे और ना ही खाओगे। लेकिन जब तुम्हें आंखों से दिखता है कि आज इस ऑप्शन ट्रेडिंग में इस प्रीमियम्स की एक्सपायरी है तो उसे क्यों बार बार खरीदते हो यार? और वो जहर है और तुम एक्सपायर चीज़ खाओगे ना तो तुम वाकई में तुम्हारी जो हेल्थ है उस पर असर पड़ेगा। और यहाँ पर भी यही चीज़ होती है, ठीक है। यहाँ पर तुम एक्सपायरी ही चीज़ खरीदते हो जो एक्सपायर होने वाली है। तुम्हें दिख रहा है कि वो एक्सपायर होगी, वो ज़ीरो होगी, लेकिन तुम नहीं मानते। तुम्हारे भेजे में ये चीज़ घुसी हुई है कि मुझे ज़ीरो टू हीरो ट्रेड ढूंढना है। चलो तो मैं ना लाइव चार्ट पर दिखाता हूँ कि कैसे तुमने आज ज़ीरो टू हीरो ट्रेड के चक्कर में एक अच्छा मौका मार्केट के अंदर खोया। सबसे पहले मैं तुम्हें यहाँ पर एक चैनल दिखाता हूँ। देखो यहाँ पर ये चीज़ देखो, यह मैंने यहाँ पर कॉल लिया हुआ है बाईस हज़ार पाँच सौ पचास का। पहले बाईस हज़ार पाँच सौ पचास का कॉल देखो कहाँ से गया, ठीक है। पाँच रुपये से ये गया सीधा तैंतीस रुपये, फिर तैंतीस रुपये से फिर सात रुपये आया, फिर सात रुपये से फिर ये छब्बीस रुपये, और छब्बीस रुपये से फिर ये ग्यारह रुपये। यानी कि इस प्रीमियम्स का काफ़ी अप एंड डाउन चल रहा था। अब इसी तरीके से मैं पाँच सौ पचास का जो प्रीमियम है नेक्स्ट एक्सपायरी का अगर देखूं तो यहाँ पर एक चीज़ क्लियर है, ठीक है। मैं सबसे पहले यहाँ पर नेक्स्ट एक्सपायरी का प्रीमियम लगाता हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पर नेक्स्ट एक्सपायरी कर लेता हूँ दो मई की, और पाँच सौ पचास का प्रीमियम जब देखता हूँ तो देखो तो मैं यहाँ पर एक चीज़ दिखाई देगी मेरे भैया कि मार्केट के अंदर एक ही बार ये प्राइस नीचे आया, उसके बाद ये नीचे नहीं आया, ठीक है। अगर तुम नेक्स्ट एक्सपायरी में ट्रेड कर रहे होते तो डेफिनेटली इस मार्केट से एक अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर गए होते। लेकिन वही है ना, तुम तो यहाँ पर जीरो टू हीरो ट्रेड ढूंढते हो कि मुझे जीरो टू हीरो ट्रेड मिले और एक ही दिन में मेरी सारी समस्याएं खत्म हो जाए। क्या ट्रेडर बनोगे यार तुम? ऐसे ट्रेडर नहीं बना जाता भाई। तुम्हारे आंखों के सामने है कि जो चीज़ एक्सपायर हो रही है तुम उसी चीज़ को खरीद रहे हो बार बार, सोच रहे हो कि ये चीज़ डबल होगी, ये चीज़ ट्रिपल होगी, और इसी चक्कर में तुम अपना सारा का सारा फंड यहाँ पर जीरो कर लेते हो। देखो एक ही बार प्राइस जीरो यहाँ पर नीचे आया, उसके बाद ये सीधा यहाँ पर सस्टेन हुआ और उसके बाद इसने हाई लगाया है। और कहाँ से हाई लगाया देखो यहाँ पर अस्सी रुपये से सीधा सीधा ये प्राइस गया है दो सौ रुपये तक। अगर सोचो यहाँ पर अस्सी रुपये पर भी खरीद लेते, एक सौ बीस पर बेच लेते तो फिफ्टी परसेंट जनरेट हो जाता। लेकिन वही है ना, हमें तो यहाँ पर एक ही ट्रेड ऐसी चाहिए जो एक रुपये से लेकर सीधा सीधा सौ रुपये तक चली जाए। और ऐसा ट्रेडर जो सोचता है ना वो कभी ज़िंदगी में ट्रेडर बन नहीं सकता। अगर तुम ये गलती कर रहे हो तो प्लीज़ इस गलती को अवॉइड करो जितना तुम इसको कर सकते हो। मैंने तुम्हें कल बता दिया था क्लियर कि तुम ये जो बैंक Nifty में और Nifty में ट्रेड ढूंढ रहे हो तो तुम्हें एग्जैक्ट लेवल बताए थे मैंने, और साथ में मैंने ये कहा था कि मार्केट के अंदर जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है वो 22,300 का, 22,280 का और 22,250 का, ये हमारे बाइंग लेवल बनेंगे। अगर मार्केट यहाँ पर आता है तो हम यहाँ पर इस अपॉर्चुनिटी को फाइंड करके यहाँ पर इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठा सकते हैं। लेकिन तुमने नहीं मानी, 300 के लेवल के आसपास से कॉल ऑप्शंस नहीं खरीदा, ठीक है। और मार्केट देखो आज कैसे हवा में उड़ता हुआ गया है। और साथ में ये चीज़ भी हुई है आज मार्केट के अंदर जितने भी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस थे मार्केट ने सबको एक ही झटके में उड़ा दिया। जितने भी सेलर थे आज मार्केट के अंदर वो सारे के सारे आज फ्लॉप हो गए। लोगों को लग रहा था कि आज मंथली एक्सपायरी है, मार्केट नीचे गिरना चाहिए, लेकिन घंटा भी मार्केट नीचे नहीं आया। मार्केट एक वन साइड का मूवमेंट बनाकर बैठा हुआ था। मैंने भी इस मार्केट से एक अच्छा प्रॉफिट जनरेट किया है। I hope आप भी इस चीज़ को समझेंगे। मैंने आज एक्सपायरी के अंदर ट्रेड नहीं किया, ठीक है, मैं नेक्स्ट एक्सपायरी में ट्रेड कर रहा था क्योंकि मैं कभी भी एक्सपायर चीज़ें नहीं खाता हूँ। चलो भगवान तुम्हें थोड़ी बहुत सद्बुद्धि दे। और अब ये जान लेते हैं कि कल मार्केट में किस तरीके से ट्रेडिंग की जा सकती है, क्योंकि कल सेंसेक्स की एक्सपायरी है। तुम सेंसेक्स में जाकर जीरो टू हीरो ट्रेड ढूंढोगे, और प्लीज़ भैया अगर तुम ऐसा करने वाले हो तो प्लीज़ आप कभी ट्रेडर नहीं बन सकते और ये मत करना, ठीक है। आप कल Nifty और बैंक Nifty में जाकर ट्रेड कर सकते हैं, मिड Nifty में जाकर ट्रेड कर सकते हैं, बैंकेक्स में जाकर ट्रेड कर सकते हैं, फाइनेंस Nifty में जाकर ट्रेड कर सकते हैं, लेकिन हाथ जोड़ के विनती है कि सेंसेक्स से दूर रहना। और सेंसेक्स में अगर ट्रेड करना है तो प्लीज़ आप एक्सपायरी में मत करना, अगली एक्सपायरी में ट्रेड कर लेना, ठीक है, अगर ट्रेडर बनना है तो। अब बात करते हैं कि कल मार्केट में किस तरीके से हम ऑप्शंस ढूंढ सकते हैं मार्केट के अंदर। तो सबसे पहले हम यहाँ पर Nifty की बात करते हैं कि Nifty में हमें किस तरीके के मूवमेंट देखने के लिए मिलेंगे। आज मार्केट ने जो हमें हाई बना कर दिया है वह हाई है गाइज यहाँ पर करीब करीब हमारा बाईस हज़ार छः सौ पच्चीस के आसपास का, ये हमारे लिए एक हाई है। और हमारे पास जो अभी सपोर्ट है मार्केट के अंदर, जो मार्केट लो बनाकर गया है वह सपोर्ट है यहाँ पर हमारा 22,550 का। ये हमारे लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। आप लोग जानते ही हैं पहले भी मार्केट ने इसी लेवल के आसपास आकर स्ट्रगल किया था और मार्केट ने अब जो क्लोजिंग दी है हमें 22,550 के आसपास दी है। और आज मार्केट के अंदर जिस तरीके से प्रॉफिट बुकिंग होनी चाहिए थी, जो एक्सपेक्टेशंस था मंथली एक्सपायरी पर, वैसा नहीं हुआ है। तो अब मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट के अंदर कहीं ना कहीं अब अपसाइड के मूवमेंट ओपन हो गए हैं और Nifty बहुत जल्द यहाँ पर तेईस हज़ार को कवर करने वाला है और वह अपना लाइफ टाइम हाई भी लगाएगा। जो Nifty का लाइफ टाइम हाई है आप लोग जानते ही हैं सात सौ साढ़े सात सौ के आसपास का है। तो Nifty उस हाई के आसपास जरूर ट्रेड करेगा क्योंकि 500 के ऊपर मार्केट निकल गया है और एक साइकोलॉजिकल नंबर के ऊपर जब भी मार्केट निकलता है तो अगले साइकोलॉजिकल नंबर को वह ज़रूर टच करता है, क्योंकि जो साइकोलॉजिकल नंबर होता है वह एक मैग्नेट की तरह काम करता है और मार्केट को अपनी तरफ खींचता है। तो यहाँ पर हमारे लिए जो भी 625 का एक लेवल है, ठीक है, और जो 550 का लेवल है, ये हमारे लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट और स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करेंगे। अगर मार्केट 625 के ऊपर निकलता है, ट्रेड करना शुरू करता है, तो हमें रिट्रेसमेंट का वेट करना है। तो हम यहाँ पर देख लेते हैं कि हमारे लिए अगला टारगेट कौन सा होगा। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो हमारे लिए जो टारगेट होगा गाइस वह होगा यहाँ पर 22,700 के आसपास का।
जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल है। ठीक है, 22,700 तक हम मार्केट को आ, शायद कल या अगले हफ्ते में देख सकते हैं। और इसके बाद अगर हम देखें कि अगर 22,700 के बाद भी अगर मार्केट अगर अपसाइड की तरफ मूवमेंट बनाता है तो अगला टारगेट हमारे पास होगा 22,764 के आसपास का, यानी कि काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल है। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि जिस तरीके से मार्केट ने आज के दिन मूवमेंट दिखाया है तो ये चीज़ क्लियर है कि जितनी बार भी मार्केट अब कल के दिन नीचे गिरने की कोशिश करेगा उतनी बार ही हम बाय ऑन डिप देख सकते हैं, यानी कि जैसे ही मार्केट नीचे गिरेगा तो हम किसी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट पर आकर खरीदारी कर सकते हैं। ठीक है, तो हमारे लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल्स हैं, मार्केट हमें अपसाइड का मूवमेंट दिखा रहा है और मुझे ऐसा लग रहा है कि कल मार्केट कहीं ना कहीं गैप अप ओपनिंग भी करने वाला है। अब हमारे लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट कौन सा है? देखिए, सबसे पहले तो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की अगर बात की जाए तो सीधा सीधा आता है हमारे पास 22,500 का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। ठीक है, और इसके बाद अगर देखा जाए तो इसके बाद जो लास्ट सपोर्ट आता है काफ़ी स्ट्रॉन्ग, वह आता है गाइज हमारा यहाँ पर करीब करीब 22,430। ये हमारे लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। मार्केट इसके नीचे बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। अगर इसके नीचे चला जाता है तो मार्केट के अंदर हमें काफ़ी अच्छी और बड़े लेवल पर सेलिंग देखने के लिए मिल सकती है। एक बार मैं आपको Nifty का वीकली चार्ट और दिखाना चाहता हूं कि वीकली चार्ट पर Nifty ने क्या मूवमेंट बनाया है। मैं इन लाइंस को यहाँ पर हटा देता हूँ। देखिए किस तरीके से Nifty ने अपने यहाँ पर वीकली कैंडल पर किस तरीके से हमें बाइंग प्रेशर आज के दिन दिखाया है। तो काफ़ी बड़ा मूवमेंट है, काफ़ी अच्छे तरीके से हम लोग मार्केट के अंदर कल के दिन ट्रेड कर सकते हैं। कल भी मार्केट के अंदर अपसाइड के मूवमेंट हमें डेफिनेटली देखने के लिए मिलने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं बैंक Nifty के बारे में कि बैंक Nifty में किस तरीके से ट्रेड किया जा सकता है। अरे भैया, जब सीधी सी बात है Nifty यहाँ पर अपसाइड का मूवमेंट बनाकर गया है तो कल बैंक Nifty भी यहाँ पर एक अपसाइड का मूवमेंट डेफिनेटली बनाएगा। कोटक महिंद्रा बैंक आज बहुत टूटा था, लेकिन उसका इफेक्ट भी कोई बड़े लेवल पर हमें देखने के लिए नहीं मिला। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर बैंक Nifty में जो हमारे पास स्ट्रॉन्ग लेवल है, सबसे पहले स्ट्रॉन्ग लेवल हम लोग ढूंढ लेते हैं। स्ट्रॉन्ग लेवल है गाइस हमारे पास यहाँ पर 48,611 के आसपास का। अगर मार्केट कल के दिन 48,611 के ऊपर ट्रेड करने लग गया या गैप अप ओपनिंग हो जाती है तो ये हमारे लिए एक स्ट्रॉन्ग लेवल है। मार्केट में कहीं ना कहीं इस लेवल के ऊपर हमें बाइंग ऑप्शंस देखने के लिए मिल सकते हैं और मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट यहाँ पर अब 49,000 के ऊपर ट्रेड करने के लिए बिल्कुल रेडी है। और ज़्यादातर मैं अगर कहूँ यहाँ पर तो मार्केट अब बहुत जल्द यहाँ पर हमें 50,000 से ऊपर ट्रेड करता हुआ भी बहुत जल्द नजर आने वाला है। तो हमारे लिए बैंक Nifty में सीधा सीधा एक लेवल आता है 48,611 के ऊपर। और अगर सपोर्ट की बात की जाए यहाँ पर बैंक Nifty में तो एक साइकोलॉजिकल नंबर हम लोग यहाँ पर मार्क करेंगे और वह साइकोलॉजिकल नंबर गाइस यहाँ पर है जहाँ आज बैंक Nifty ने क्लोजिंग दी है, वह है यहाँ पर हमारा 48,500 के आसपास का। काफ़ी स्ट्रॉन्ग लेवल है, हमें इस लेवल के आसपास मार्केट में ज़रूर ट्रेड करता हुआ, सपोर्ट लेता हुआ मार्केट ज़रूर नजर आएगा। अगर इसका भी मार्केट किसी वजह से ब्रेकडाउन करता है, जो मुझे लग नहीं रहा है कि इस लेवल का ब्रेकडाउन होगा, तो मार्केट के अंदर 48,300 एक काफ़ी अच्छा और स्ट्रॉन्ग लेवल है। मार्केट इस लेवल का रेस्पेक्ट ज़रूर करेगा और वापस से मार्केट के अंदर हमें बाइंग ऑप्शंस देखने के लिए मिल सकते हैं। और वीकली कैंडल बिल्कुल क्लियर दिखा रहा है कि मार्केट के अंदर कहीं ना कहीं हमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग मूवमेंट आगे के दिनों में देखने के लिए मिलने वाले हैं। तो ये था गाइस हमारा Nifty और बैंक Nifty का एक analysis कि हम कल के दिन मार्केट में किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं। और प्लीज़ गाइस अपनी हैबिट को सुधारिए, क्योंकि अगर आप अपनी हैबिट सुधारेंगे तो आप डेफिनेटली इस मार्केट से एक अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकते हैं। और मेरी ईश्वर से यही प्रार्थना है कि आपके सपने आपका भविष्य बने। तो प्लीज़ यार हाथ जोड़कर विनती है कि सही तरीके से ट्रेड करो, अपने रूल्स बनाओ, रूल्स को फॉलो करो, एक और एक स्ट्रेटेजी बनाओ जिस स्ट्रेटेजी को तुम फॉलो कर सकते हो, ठीक है। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो एक बार इस वीडियो पर कमेंट ज़रूर कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.